नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे कि अब मार्केट कल से जो नई सीरीज स्टार्ट होगी उसमें कैसा डाटा बना हुआ है और साथ ही साथ अंडरस्टैंड करेंगे कि अभी थोड़ी देर बाद आपको यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने वाला है, उसके आने के बाद कैसा मार्केट बिहेव कर सकता है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जो कि निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ ऑप्शन चेन डाटा पे और यहाँ पे हम समझेंगे कि नई सीरीज जो कल से स्टार्ट होगी उसमें कैसा डाटा बना हुआ है और साथ ही साथ अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि मार्केट का स्ट्रक्चर अब कैसा बन रहा है, अब मार्केट के लिए कौन से इंपॉर्टेंट लेवल है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। बट उससे पहले बात करते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि मार्केट थोड़ा सा वीक रह सकता है, क्योंकि कल भी मैंने आपको समझाया था कि अभी तक क्या हो रहा था, कभी भी डे लो पे जाके मार्केट बंद नहीं हो रहा था, बट कल ऑलमोस्ट डे लो के आसपास जाके क्लोज हुआ और उसके बाद आज gap down opening, gap down opening के बाद फॉलोअप सेलिंग भी देखने को मिली है। इसका मतलब क्या है कि ऊपर के लेवल पे अब क्या है कि जो बायर्स थे ना, अब वो धीरे-धीरे थक रहे हैं, क्योंकि उनको क्या लग रहा था कि मार्केट एक फ्लो में चला जाएगा, क्योंकि ग्लोबल क्यूज़ काफ़ी अच्छे थे पिछले कुछ दिनों में, तो एक मार्केट फ्लो में चला जाएगा। बट अब मार्केट क्या कर रहा है, हर हायर लेवल पे खुलने के बाद वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग ही आ रही है, तो अब धीरे-धीरे पोजीशन हल्की होना स्टार्ट हो गई है। ठीक है, दूसरी चीज़ अगर आप समझोगे तो आप देखो यहाँ पे जब से हमने 18,000 को क्रॉस किया था, तो अगर आप समझोगे तो 18,000 को हमने जब से क्रॉस किया, हमने 18,000 के नीचे कामकाज नहीं किया था। बट आज एक पहला ऐसा दिन था जिसके दिन हम 18,000 के नीचे कंटिन्यूसली कामकाज कर रहे थे। End of the day because expiry थी और 18,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो फिर हम क्या हुआ, ऊपर निकल के हमने एक्सपायरी दिखा दी, क्योंकि मॉर्निंग में ही 18,000 का शॉर्ट स्ट्रैडल ज़्यादातर लोगों ने सेल कर रखा था, ओपन इंटरेस्ट लगभग दोनों साइड बराबर था। ठीक है, तो ये पॉइंट आप समझ लीजिए कि अब क्या है, 18,000 धीरे-धीरे वीक होता हुआ दिखाई देगा आपको, क्योंकि आज इसने कामकाज किया, हो सकता है ये कल भी दोबारा इस लेवल के नीचे कामकाज करे या फिर दो दिन बाद करने लगे, तो ये थोड़ा सा वीक होता जा रहा है ये लेवल। ये पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, बैंक निफ्टी के देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी मैंने आपको क्लियरली समझाया था, अगर बैंक निफ्टी थोड़ा बहुत भी प्रॉफिट बुकिंग पे गया तो निफ्टी ईजिली 18,000 ब्रेक कर सकता है। तो जैसे ही बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आई तो निफ्टी ने ईजिली 18,000 ब्रेक किया और जो लो, लो बना था वो अराउंड अठारह हज़ार, आपका सत्रह हज़ार नौ सौ साठ का, आप, नौ सौ सत्तर का आपका लो बना था। ठीक है, अब कल क्या हो सकता है इसको अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, आज जो हो गया वो हो गया, एक्सपायरी थी, एक्सपायरी हो गई है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट समझेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है कल से नई सीरीज स्टार्ट होगी, उसमें हमें क्या पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलना है और कहाँ पे हमने सपोर्ट मिल सकता है, कहाँ पे रेजिस्टेंस मिल सकता है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, समझ में आ गया।
सबसे पहले देखते हैं ग्लोबल मार्केट। ग्लोबल मार्केट में अगर आप देखोगे तो अभी करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि डाउ फ्यूचर करीब बत्तीस पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक फ्यूचर करीब थर्टी थ्री पॉइंट ऊपर है। आज यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने वाला है, जाहिर सी बात है डाटा अगर थोड़ा सा कम भी आता है तो कहीं ना कहीं ये मार्केट आप ऑलमोस्ट थोड़ा सा करेक्शन दिखा सकते हैं। क्यों दिखा सकते हैं? क्योंकि जाहिर सी बात है जितनी नेगेटिविटी थी वो ऑलरेडी प्राइस इन हुई है और अब थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। इन पे ध्यान रखिए, अगर बाउंस आता है तो बहुत अच्छी बात है हमारे मार्केट के लिए, ये भी पॉइंट ध्यान में रखना है। अब आप थोड़ा सा डाउ का चार्ट देखो। डाउ जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है ना। ये आप देख सकते हो, ये इसका एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल है, ठीक है, जिसके आसपास ये ट्रेड कर रहा है। अब इसमें ब्रेकआउट आने के चांसेस बने थे दो दिन पहले जब मूवमेंट आया था, बट वहाँ से ऊपर से काफ़ी तेज़ गिरावट देखने को मिली कल के ट्रेडिंग सेशन में। तो बेसिकली अब यहाँ पे क्या स्ट्रक्चर बन सकता है इस चीज़ को आप समझो। देखो जाहिर सी बात है नैस्डैक कंटिन्यूसली वीक है, डाउ ने चौदह पंद्रह परसेंट की रैली दिखाई थी लास्ट मंथ में। तो अभी जो इसका स्ट्रक्चर बन रहा है अब आप उस पर थोड़ा सा फोकस करोगे तो देखो सिंपल सी चीज़ है कि ये पूरा मूवमेंट हुआ, ठीक है, ये पूरा मूवमेंट हुआ, ये फर्स्ट करेक्शन है। फर्स्ट करेक्शन हमेशा जब भी पॉजिटिव मूवमेंट होता है तो फर्स्ट करेक्शन हमेशा क्या है, बाइंग में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। ये बाइंग आई, उसके बाद ये शार्प सेलिंग आपको देखने को मिल रही है। अब अगर यहाँ से आप थोड़ा सा फोकस करोगे तो ये एक ट्रेंड लाइन भी है, ठीक है ना। तो बत्तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे या फिर बत्तीस हज़ार चार सौ के नीचे ये काफ़ी ज़्यादा वीक हो सकता है, ये चीज़ आप क्लियरली दिखाना ध्यान में रखिएगा। और जैसे ही ये लेवल टूटेगा अराउंड थर्टी वन फाइव हंड्रेड का, तो इसके नीचे तो काफ़ी तेज़ी से जा सकता है क्योंकि ये एम पैटर्न टॉप पे बनाने की कोशिश करेगा। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ग्लोबल मार्केट के लिए आपको थोड़ा डाउ पे फोकस करना है। अगर डाउ में सेलिंग बढ़ती है तो फिर हम नीचे जा सकते हैं, ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं अपने मार्केट के एनालिसिस करते हैं। तो ऑप्शन चेन डाटा में अगर देखें तो आज जाहिर सी बात है नई सीरीज़ का डाटा देख लेते हैं। तो इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, देखो जैसा कि मैंने बताया अठारह हज़ार क्या है थोड़ा सा वीक होता हुआ दिखाई देगा। तो अठारह हज़ार की कॉल पे आप देख सकते हो क्या है फिफ्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हो गया है, जो कि सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। कॉल साइड पे आपको दिख रहा है कहीं पे भी इतना हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट नहीं है। तो कॉल राइटर का थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी है यहाँ पे कि मार्केट नीचे जा सकता है। अठारह हज़ार सौ की बात करते हैं तो तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अठारह हज़ार दो सौ की बात करते हैं तो पैंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है। अठारह हज़ार की पुट पे सिक्सटी फाइव लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब क्या है, इसके नीचे हम वीकनेस दिखाना स्टार्ट कर देंगे, फिर पुट राइटर अपनी पोजीशन को हल्का कर सकते हैं। अठारह हज़ार सौ की पुट की बात करते हैं तो सत्रह लाख का ओपन इंटरेस्ट है। अठारह हज़ार दो सौ पे आठ लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब क्या है, जब तक अठारह हज़ार सौ के ऊपर दोबारा से ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करेंगे तब तक हम क्या रहेंगे, थोड़े से वीक ही रहेंगे। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, भले हम अठारह हज़ार के ऊपर ट्रेड कर रहे हो, ये थोड़ा सा आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। अठारह हज़ार सौ के ऊपर निकले तो हम कह सकते हैं जो वीकनेस थी या फिर जो एक छोटा सा करेक्शन था वो पूरा हो चुका है। इतना समझ में आ गया। अब चलते हैं चार्ट पे, निफ्टी का चार्ट देखते हैं। तो यहाँ पे आप देखो सिंपल ही चीज़ है, आज अभी तक क्या हो रहा था, अभी तक हम कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स कंटिन्यूसली होल्ड कर रहे थे, ठीक है ना। वो इंपॉर्टेंट लेवल था आपका 18,060, जिसके आसपास हमने आज भी रेजिस्टेंस लिया जब हमने इस लेवल को तोड़ दिया, क्योंकि आप देखोगे ये देखो इसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस लेके हम नीचे गिरे हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। इसके ऊपर निकलेंगे तो फिर हम दोबारा से अराउंड 18,120 या फिर 18,180 तक जा सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर की साइड पे क्या होगा, धीरे धीरे मार्केट मूव करने की कोशिश करेगा, कोई ज़्यादा एग्रेसिव बाइंग आएगी ये फ़िलहाल थोड़ा सा एक्सपेक्टेशंस कम है, ओके। अगर आप इस लो के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करते हो 17,960 के नीचे, तो फिर आपको थोड़ी सी गिरावट गहराती हुई दिखाई देगी। कहाँ तक जा सकता है, फिर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये लेवल तक ईजिली जा सकता है, जो कि है 17,840 का। ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, ठीक है। यानी आपको 17,960 के नीचे आपको शॉर्ट करना है निफ्टी को। टारगेट आपके पास है 17,840 और हो सकता है 17,750 भी आपको दिख जाए, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के लिए देखो सिंपल सी चीज़ है, बैंक निफ्टी के लिए एक ही इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है forty one thousand. Forty one thousand के नीचे अगर ये क्लोज दे गया या फिर अगर ये नीचे फिसलता है तो डेफिनेटली इसमें फिर बड़ा करेक्शन आ सकता है, फिर नीचे आपको 40,000 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बट अब प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम वाली बात मैं बताता हूँ यहाँ पे क्या है। अगर आप देखोगे ये एक चैनल था जिसके अंदर हम ट्रेड कर रहे थे, ठीक है। हमने क्या किया, गैप अप खुले, ब्रेकआउट देने की कोशिश करी, बट ब्रेकआउट सस्टेन नहीं हो पाया, नीचे आ गया है, ठीक है ना। डे चार्ट पे मैं आपको दिखा देता हूँ, देख रहे हो आप, इस चैनल के अंदर हमने काफ़ी देर तक कामकाज किया, फिर हमने ब्रेकआउट दिया। अब जाहिर सी बात है ये जो ब्रेकआउट आया था ना, ये स्ट्रॉन्ग ग्लोबल क्यूज के बदौलत आया था। डाउ ऑलमोस्ट 800-900 पॉइंट चढ़ के बंद हुआ था, तब जाके ये ब्रेकआउट आया था। बट अब ये दोबारा से इस चैनल के नीचे आ गया है और आज का लो और जो ब्रेकआउट वाला लो था वो ऑलमोस्ट सेम है। इसका मतलब ये है कि अगर हम आज के लो के नीचे निकले, यानी 41,300 के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट किए, तो यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर की वजह से, क्योंकि जिन लोगों ने यहाँ पे सपोज करो लॉन्ग कर लिया होगा और उनको लग रहा होगा कि अब ये बैंक निफ्टी 42,500 या फिर 43,000 तक जा सकता है, तो उनकी पोजीशन कटना स्टार्ट हो जाएँगी, क्योंकि ये कैंडल का ब्रेकआउट लेवल था, तो ये उनका स्टॉप लॉस है। जैसे ही इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट होगा तो वो अपनी पोजीशन हल्की कर सकते हैं और फिर एक शार्प गिरावट देखने को मिल सकती है। तो ब्रेकआउट फेलियर के केस में क्या होता है, एक दो ट्रेडिंग सेशन के बाद काफ़ी तेज़ गिरावट देखने को मिल जाती है अगर मार्केट ऊपर नहीं जा पाता है या कोई इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक करता है, ठीक है। तो बैंक निफ्टी के लिए 41 फोर्टी वन थ्री हंड्रेड बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिए। जैसे ही हम फोर्टी वन थ्री हंड्रेड के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे या फिर फोर्टी वन टू हंड्रेड के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे तो 200-300 पॉइंट बहुत तेज़ी से गिर सकता है बैंक निफ्टी। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में ज़रूर रखिएगा। ओके, अब पॉजिटिविटी कब आएगी? अब जाहिर सी बात है पॉजिटिविटी तभी आएगी जब बयालीस हज़ार के ऊपर बैंक निफ्टी क्लोज दे, ठीक है ना। हायर साइड पे कंटिन्यूसली प्रेशर बना हुआ है और थोड़ी बहुत और नेगेटिविटी आई ग्लोबल मार्केट में तो हम काफ़ी तेज़ी से नीचे जा सकते हैं, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। ग्लोबल मार्केट के सिचुएशन में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। करंटली अगर इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं तो फ्लैट से कामकाज कर रहे हैं। एस जी एक्स निफ्टी भी अठारह हज़ार अस्सी के आसपास कामकाज कर रहा है। तो यहाँ पे क्या है कि अब यहाँ पे आज यूएस इन्फ्लेशन डाटा आने के बाद एक नया trend बनता हुआ दिखाई दे सकता है। हो सकता है इन्फ्लेशन डाटा आने के बाद मार्केट नीचे गिर जाए तो फिर हम भी नीचे गिरेंगे। अगर यूएस मार्केट यहाँ से वीक होना स्टार्ट होते हैं तो फिर हम भी नीचे गिरेंगे ही गिरेंगे, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।